आईए चौथा मसला देखते हैं आप सोच लेएंगे अभी तक तो इस चौथे पर आएं खाने को देंगे के नहीं नो के एक तो कर दिये हो लिए नमबर गड़रा टाइम बढ़ रहा नो था नो का सीधा कहा आगया अभी एक पर आ गया नमबर चोटा होगा लेकर टाइम बढ़ते जा रहा है आमीन जोर से कहना जोर का मतलब आदमी ये ने समझे कि एक आदमी अजान की तरह आमीन गए लेकिन ये कि जहर के साथ आमीन कही जाए कि बलंद आवाद से आमीन हो जिसमें वकार, खश्यत और खुशू की याने उसका लिहाद रखा जाए एक दम ये ने कि बेढ़ंगे तोर पर कोई भी आदमी चिला है या चीफ हो कि सामने वाला घबरा जाए कि क्या हुआ है ऐसा भी नहीं हो या बाहर जाने वाला जाए कि इनको क्या हो गया है उन्तों वेसे क्यों चिला है अंदर से कुछ एक्सिसाइज कर रहे है ऐसा भी नहीं हो आमीन ऐसे वकार हरम में आप सुनते हैं देखिए वो लोग चिलाते नहीं है और ऐसा भी नहीं कि बीमार लोगों के आमीन हो एकदम कि सब बीमार लोगों को लाए पकड़ के एकदम बल्ले बुट तवास उसे आमीन बोलने का ऐसा भी नहीं बलकि आमीन ऐसी हो वकार हो और उसके अंदर एक कुवत भी हो दोनों होना चाइए बाद लोग बहती बीमार आमीन बोलते हैं ऐसा भी नहीं होना चाइए बलकि आमीन अच्छी आवाज से कहना चाही है लेकिन उस आवाज में आवाज में याने फहष नहो बेढंगा पन नहो खोची आवाज में आमीन का कुवत उसमें होना चाहिए, खुट होना चाहिए उसमें इसलिए कि रिवायत में आया है कि सहाबा जब आमीन कहते थे और तावईन आमीन कहते थे मस्जिद में गुंज पैदा होती थी गुंज में और धमाके में फरक रहता है आप याद रेखे से गुंज का मतलब याने आवाज गुं जाती थी मस्जिद के अंदर, क्योंकि बड़ी मस्जिद थी मस्जिद हराम में पड़ी जाती थी नमास इसके बारे में दलील क्या है वाईल अबनी हुचर रदियाल्लाह उत्मा फर्माते हैं काना रसूलूल्लाह सुल्लाह उल्यूसलम इदा कर वलब दलीन काल आमीन वरफ़ भिहा सुटहू इमाम अबुदाउद ने इसको रिवायद किया फर्माते हैं कि अल्लाह कि रसूलूल्लाह उल्यूसलम जब वलब दलीन पढ़ते तो आप आमीन कहते वरफ़ भिहा सुटहू आप अपनी आवास को उंचा करते हैं रफ़ उंचा करना वरफ़ नलकर दिक्रक उंचा करना तो अपनी आवास को आप क्या करते हैं उंचा करते हैं इसी तरह से वायल इबन हुजर रदियाल्लाह उन्ही की रिवायत है फरमाते हैं अन्नहू صلح خلف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم अब ये नमाज का मामला आ रहा है कहते हैं मैंने नमाज पड़ी अल्ला की रसूल صلی اللہ علیہ وسلم के पीछे यानि ये कुंसी नमाज थी जमात की नमाज थी आप से लिए अमाम थी फजहर अबी आमीन अल्ला की नभी صلی اللہ علیہ وسلم आमीन कैसे कही जहर से कही जहर के माना जहरी नमाज होती है जहर से उसमें करत होती है तो इमाम साफ जह सब पढ़ते हैं जहर के साथ पढ़ते हैं तो ये आपने आमीन कैसे कही जहर के साथ जहर से आपने आमीन कही छुपा के आमीन नहीं कही बल्के अलानियां तोर पर आपने आमीन कही इसको भी अबुदाउद ने रिवायत किया है इसी तरह से आला कि रसूल सल्ल लाहु लिए में फर्माया इज़ा अम्मनल इमामु फअम्मिनु जब इमाम आमीन कहे तो तुम भी आमीन कहो फइनहु मन वाफक तअमीनु तअमीनल मलाइका इसलिए कि जिसकी आमीन फरिष्टों की आमीन के मुआफिक हो जाए गुफिर लहु मा तकदम मिन दंबही उसके पिछले तमाम गुनाहों की मफिरत हो जाएगी तो इसमें ये कहा गया है कि जब इमाम आमीन कहे तो तुम भी जाहिर बात है इमाम साफ की आमीन सुनने आएगी तबी तो आमीन हम कहेंगे तो मालुमा इससे इमाम को क्या करना चाहिए आमीन जोर से कहना चाहिए जोर से कहना चीजिए जैसा कि खुद अल्ला की नभी सलला सुन का आमल था आप जोर से आमीन कहते थे इसे पिछले आदिस में आपने देखा ये जो आदिस है ये बुखारी मुस्लिन दोलों में मौजूद है आपने कहा जब इमाम आमीन कहा तुम भी आमीन कहो लेकिन ये तो इमाम के लिए तुम आमीन कहो जोर से आईसा किदर है बाद इससे अगर आदमी दलील ले तो ये काफी दलील नहीं है सराहतन इस्तिमबात के इतबार से दलील बनती है सराहतन नहीं बनती क्यों? इसलिए कि जब अकानह अबन जुबैरी जोर से और तो जोर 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 जो या उम्र कुराण, यानि सूरत फातिछा पढ़ने के बाद, आमीन कहते थे, वे साहबी आमीन कहते थे, काल न नम, अताबई हैं। हाँ वो आमीन कहते थे. वा यॉएम्नु मिवराईहि और उनके पीछे वैले भी आमीन कहते थे. यानि ये कौन होते थे अबने जुबैल इमाम होते थे और पीछे वाले मुक्तदी होते थे तो उनके पीछे वाले भी आमीन कहते थे हता अन्ना लिलमस्जिदी ललजजटन यहां तक के मस्जिद में गूंज पैदा हो जाती थी चुपके चुपके गुंज होती है नहीं होती है बलके आवाज होती थी इससे मस्जिद में क्या होती थी गुंज पैदा होती थी तो सहाबा जब इमाम होते थे तो पीछे मुक्तदी और ये मिल के सब कैसे आमीन कहते थे कि मस्जिद में गूंच पैदा होती थी मालूम आमिन कैसे कहनी चाहिए जहरी बाद गोगों ने इस रिवायत पर कलाम किया है बेहकी की रिवायत में लेकिन यही रिवायत मुसन्नफ अब्दर रजाक में मौजूद है जिसमें सराहतन मौजूद है कि अता से इवने जुरेज ने सुना है इवने जुरेज मुदलिस है लेकिन यहाँ पर वाद अलफाद में कहरे है मैंने इवने जुरेज से कहा अता से कहा कि क्या इवने जुरेज आमिन कहते थे तो अता ने ऐसा कहा मालूम है ये दोनों के बीच में कोई और आदमी है? नहीं है तो इबन जुरेज ने बराए रास रिवायत सुनी है किस से? आता से आता कौन है? तावई है अब्दुलाइज अजुबेर कौन है? सहाबी है इस रिवायत को इमाम बुकारी ने भी सही बुकारी में बेगयर सनत के जिकर किया है तालिखन और जजबमन जहरुलाइमाम भी तामीन इमाम को जोर से आमीन कहना चीए बाब में तो इस से मालूँ हा कि सहाबा के दौर में सहाबा बत्वार इमाम जब होते थे वो और उनके पीछे मुक्तदी जिनमें सहाबा तावईन कोई भी हो सकता है वो पीछे क्या करते थे आमीन कहते थे तो जैसा आज पलटके देखते इमाम साथ कुन बोला आमीन उजोर से तो ऐसा सहाब ही नहीं देखते थे आज की इमाम साथ को दीन की फिकर है था उनका बलके तारीम सी अल्ला के नभी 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 की मैं उसका जवाब दे रहा हूँ आइस्ता कहने के बाद मुआफ़कत की बात करें आप तिरमिजी ने इस बारे में कहा है के और यही कौल गयर वाहिद मिन अहलिल इल्म मिन अस्थाब नभी चल्ला लाए ले लिवस्लिम और यही कौल है एक से ज़्यादा एहलि इल्म का अल्ला के नभी स्थाबा में से सहाबा में से् nommy के के सहाबसे का एले के आमिन जोर जड़ एकना चाहिए और ताभईव, भी और उनके बाहत वाल भी यरवना अनर्रजुला यर्फ़ु सौटहू बित्अमीन वला युख्विया इनका ये कहना है सहाबा ताबईन तब ताबईन का बहुत सोंका के आदमी आमीन के लिए आवाज उंची करे उसको छुपाए नहीं आवाज वला युख्विया मख़ी न रखे उसको छुपा के आमीन न कहे वबिही यकूल श्चाफई वाइमद वाइस्हाग यही कौल है इमाम श्चाफई का और इमाम एहमद का और इस्हाग अबन राहुए का आप समझे रहे होंगे देखिए इमाम तर्मीजी बार बार कहते है श्चाफई का भी ये कहना है अबिहलाद मुबारद का कहना है और वज्चाई का कहना है इमन और उयेञा का कहना है यह आमा गुझरे है थुब तो बैता रहे है इनके बारे में और हम चार ही न को करके गरीब उमत एकदम चारी जैसे पलंके चार कुटए बस चारी आएसा नहीं, इनके सिवाभी और आईमा गुज़रें इसाथ इïmност आपन राहुए, बहुत बड़े आईमा में सुझ़रें लेसे इसाथ बड़े आईमा में सुझ़रें रभिया, बहुत सारे उलमा में गुज़रें बहराल, तो इससे मालूम हुआ कि 50% इमाम, चारों में से दो, आदे इदर आदे उदर, आमिन जहर से करने के कायल हैं, ऐसा नहीं है कि आज हम किसी को सताने के लिए जोर से आमिन बोलते हैं, ऐसा नहीं है, बलकि दो इमाम हैं, इमाम शाफई और इमाम अहमद, दोनों कहता है कि आमीन जोर से बोलना चाहिए एक साथ एक अजीब बात कहने लगे आइमा के बारे में के लिए देखो मानना सारे नभीओं को है लेकिन मानना एक नभी की है बोले इमान कितने नभीओं पे लाते सारे नभीओं पे लेकिन मानना कुंसे नभी की है محمد صلی اللہ علیہ وسلم वैसा ही मानना चारों इमामों को है लेकिन मानना एक इमाम की है कितनी पहरी बात है अब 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 क्या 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 बोलते है अच्छा हो मालूं पड़ा है हमको लेकिन आप गोर करें इसके बाद हम थोड़ा कुछ और बोलेंगे तो मामला उल्टा हो जाता पिर अब बोलते है ठीक है एक काम करते हैं क्या हम इमामों में से चुन सकते हैं कोई भी एक इमाम तो यहाँ चुन सकते हैं एक तो फिर उसके पीछे तो मुसा अलिएसलाम मेरे को बहुत अच्छे लगते है तो मैं मुझpha عل.zia को चुन सकता हूँ, क्या कोई बोले मेरे को हुषा लिएल.अजिंज अंदलों को आग देते थे, मेरे को भी डॉक्टर बनने का है, तो मैं हुषा लिएल.शल.ई चयोज़ वहां पे नहीं है, वहां पे लास्ट है, तो इमाम अभुहनिफा उनके बाद पैदा हुए इमाम मालिक उनके बाद पैदा हुए इमाम शाफई उनके पैदाव इमाम अहमद तो यह दो आमिन वाले आ रहे हो कों से पहले वाले कि बाद वाले हैं बाद वाले हैं तो आगे बोलें जिसे यहां एंड में यहां भी एंड में कर लो चलेगा इजा जैसे नभीयों में सब आए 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 गए और हम आप किसके पीछे चल रहे लास्ट वाले की पीछे चल रहे तो इमामों में से ऐसा कानून अपनाएंगे कि तीन आए तीनों गए आप चौथे बचे इमाम अहमद इन्हांबल तो उनकी पीछे चलेगा इजा नहीं चलेगा एक चीज जो है एक जगा फिट होती दूसरी जगा पकड़ी आती इसके जो शुभात हैं इन्शाला हम आमीन के मसरे में कुछ हिस्सा जो आमीन के दलायल से मतालिक है हमारे सामने था और जेर बहस था जो उलमा आमीन बिल जहर के कायल है उनमें से दो बहुत ही बड़े इमाम है इमाम शाफ़ी और इमाम एहमद ये दोनों आमीन बिल जहर के कायल है आईए देखते हैं वो क्या शुभात हैं जिसकी बनियाद पर बाद उलमा कहते हैं खुस्छान हनफी अज़रात कहते हैं के आमीन आहिस्ता से कहना चाहिए इस स्लसले में पहली रिवायत वायल इबन हुझर रदिया लगात है जिसको इमाम एहमद और तिल्मिदी और रिवायत किया है वायल इबन हुझर रदिया लगाते हैं सम्हित न्बी चुन भुझर वझर से करा वलिदी दो में फुझर आमीन यमुद बहा सवतह। वाद रे करा शुबह हुझर नी 라िव रिवायत करा लंसान है आपने ज़ए प्रमस का वलिदी और दो में आमीन करा यमुद बहा सावतह। आपने अपनी आवाज में मद्द किया शौबाज जो इस हदीश के रावी हैं उन्होंने इस हदीश को वखफ़ दबिहा सुतहू के अलफाज से भी रिवायत किया है कि अल्ला कि नभी स्थ लिए अपनी आवाज को पस्थ किया इस हदीश में अवलन तो लफ़ यमद्द बिहा सुतहू यमद्द बिहा सुतहू के अलफाज है बाद उल्माने कहाँ यहां पर मद्द आवाज को पस्थ करने के माना में है वो इदल अर्द मुद्द वो गहते हैं यहां पर यमद्द के माना दबाने के पस्ट करने के नीचा करने के जिसे गुरान करीम में है कि जमीन जब पस्ट कर दी जाएगी जब उसको पहाडों से फ्लैट कर दिया जाएगा तो नीचा कर दिया जाएगा कोई पहाड कोई उंचा जमीन पर नहीं होगी तो कहते हैं यहां पर मद्द बिहा सौत हू یमुद् बिहा सौत हू के माझा है कि आवाज को पस्ट करते थे लेकिन ये अनौका इस्तदलाल है इसलिए कि अर्वी जबान में सउथ के साथ जब भी मद्द आता है इसका मطलब होता है आवाज को क्हींशना पस्ट करना अर्वी जबान के कायदे ही में नहीं है यह अर्वी जबान अगर आप देखें अर्वी जबान में मद्दा अगर सौथ के साथ आता है आवास के साथ मद्द करना होता है इसका मतलब होता है आवास को खीशना लंबा करना है उसमें कहीं भी अर्बी जबान में नहीं आता है कि आवाज को पस्ट करना मद्द के लिए इस्तमाल है दूसरी चीज़ों के लिए मद्द के माना पस्ट करने के हो सकते है लेकिन आवाज के लिए कभी भी अरभी जबान में ये पस्त करने के इस्तमाल ली होता है बलके खेंचने के रिये इस्तमाल होता है इसी लिए शुबा ने यहाँ पर कहा कि और खा kicking बिहा सौतहू कि अल्च के अवाज के नवी सलों और आवाज पस्त की तो ये रिवायत बिलमाना की वज़ा से खता है क्यों इस लिए कि आप देखिए इमाम अल्बेहकी फर्माते हैं इस हदिस के बारे में कि आपने आवाज नीची की तो क्या आमीन में आवाज नीची करने चाहिए तो इस बारे में इमाम बहिकी फरमाते हैं वर्वाहु शुबा अनसलामत अबन कुहैल इस रिवायत को शुबा ने रिवायत किया है सलमा अबन कुहैल से वकार फी मतनही उन्होंने अपने मतन में अलफाज बेयान किये खफल लबी हासवतहु कि LLC अपनी आवाज आमेन के सिलसले में पस्त की नीची की खपधा रफ़ा का उल्टा होता है खपधा का माना होता है नीची करना है कहते हैं वगद अज्मिषण। सारे हुववफाज का अिज्मा है हुववव, पुराण के हुवववव नहीं حدیث کے حفاظ حافظ حدیث کی اسطلاح میں کس کو کہتے ہیں جس کو ایک لاکھ حدیثیں سند اور مطن کے ساتھ یاد ہوں ایک لاکھ حدیثیں جس کو یاد ہوں سند کے ساتھ میں اس کو کہتے ہیں حافظ امام البیقی کہتے ہیں کہ وَقَدْ أَجْمَعَ الْحُفَاظِ محمد ابن اسمعیل البخاری وغیره عَلَىٰ أَنَّهُ أَقْطَعَ فِي ذَلِك کہتا ہے کہ امام البخاری محمد ابن اسمعیل البخاری اور ان کے سوا دوسرے حدیث کے حفاظ کا اس پر اجماع ہے سب کے سب اس بات پر متفق ہیں کہ یہاں پر اس حدیث میں شعبہ نے خطا کی ہے معلوم ہوا کہ اس حدیث میں خَفَضَ بِحَا سَوْتَهُ حدیث کے حفاظ کا اس پر اتفاق ہے کہ یہ شعبہ کی خطا ہے اور جو خطا سے استدلال کرنا سئی نہیں ہے تو آواز نیچے کرنے کی جو حدیث ہے جس کو امام الترمیدی نے روایت کیا ہے اس کو خود امام البحطی کہتے ہیں کہ یہ خطا ہے یعنی راوی کی غلطی ہے کہ انہوں نے یہاں پر کہا آواز نیچے کی دوسری بات اگر مان بھی لیتے ہیں آواز پست کرنا تو اس سے آواز غائب کرنا نہیں ہوتا ہے آواز پست کرنے میں آواز تو ہے نا تو جو حضرات کہتے ہیں کہ آواز بالکل آنا نہیں چاہیے آمین کی تو ان کا قول خفض ابحاصو تہو سے صحیح ثابت نہیں ہوتا ہے اس لئے کہ یہاں پر آواز پست کرنا ہے جس سے آواز کا وجود ختم نہیں ہوتا ہے جب آپ آواز نیچے کرو تو اس کا مطلب آواز بند کرو نہیں ہوتا ہے آواز موجود ہوتی ہے مثال کے طور پر ابو جحیفہ رضی اللہ تعالیٰ طرح فرماتے ہیں خنت ما عمی میں اپنے چچا کے ساتھ تھا اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وہوہ یختب آپ خطبہ دیر ہے تھی فقال لا تزال امر امتی صالحا آپ نے فرما کہ میری امت کا معاملہ ہمیشہ ٹھیک ٹھاک رہے گا حتی یمدیا اثنہ عشر خلیفہ یہاں تک کہ بارہ خلیفہ اس امت میں گزریں گے وَقَفَضَ بِهَا سَوْتَهُ اور آپ نے آواز نیچے کی فَقُلْتُ لِعَمِّ وَكَانَ أَمَامِ میں نے اپنے چچا سے کہا اور میری چچا تھوڑے آگے بیٹھے ہوئے تھے بیان میں مَا قَالَيَ عَمِّ اے چچا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب آواز نیچے کی تو آپ نے کیا کہا قَالَيَا بُنَيَّا قُلْهُمْ مِنْ قُرَيْش کہا کہ اے میرے بچے کیا کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما وہ بارہ کے بارہ سب کے سب قُرَيش میں سے ہوں گے اس کو امام حاکم اور طبرانی نے روایت کیا یہاں خَفَضَ بِهَا سَوْتَهُ کا لفظ موجود ہے لیکن کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بغیر آواز کے کچھ کہا یہ پوچھ رہے کہ آپ آگے بیٹھے تھے ہم تھوڑا پیچھے بیٹھے تھے ہم کو سننے نہیں ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کیا کیونکہ آپ نے آواز نیچے کی تو آپ نے سنا آپ بتاؤ کیا کہا وہ نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا وہ سب کس میں سے ہوں گے قُرَيش میں سے معلوم ہوا کہ आप बात कर रहे थे उची आवाज के मुकाबले में आपने आवाज नीचे की तो थोड़े दूर वालों को सुनने नहीं आया है तो क्या इसका ये मतलब है कि आवाज आपने बंद कर दी नहीं क्योंकि आप जब सुन रहे हैं कि सब कि सब कुरेश में होंगे तो आप कह रहे हैं लोगों को और आप खुदबे में हैं और कौन इमान खुदबा ऐसा देता है कि किसी को भी आवाज नहीं आ लिए इसा खुदबा होता आवाज एक मुबलिख या एक खतीब खुदबे के दर्मियान उची भी करता है कभी नीचे आवाज से भी कुछ कहता है अल्ला के नभी सल लल्ला लिए खुदबा दे रहे थे आपने उची आवाज से कुछ कहा उसके बाद आपने आवाज नीचे की लेकिन आपने आवाज गायब नहीं की तो जो लोग खफदा विहासा उतहु से दलील पकड़ते हैं कि आमीन एकदम पस्त आवाज में गायब आवाज में कहना चाहिए सिर्री तोर पर उनकी दलील भी सही नहीं है माइनन और अर्बी के काईदे के इतबार से भी वो गलत है क्योंकि खफदा विहासा उतहु से बगेर आवाज के आमीन कहो थाबिट नहीं होता है समझ में आवाज तो खफदा के माना आवाज आने वाली आमीन होती है येने के बगेर आवाज की आमीन दूसरी बात ये कि अगर इस रिवायत को सही मान भी लेते हैं तो इससे दो चीज़े थाबित होती है कि कभी आवाज बहुत उची आवाज जैसे होती है आम तोर से हमारे हाँ पर वह इसी आमीन से कहा जाए कभी थोड़ा कम आवाज से कहा जाए अगर सही माने तो सही तो है ये रिवायत इससे ये थाबित नहीं होता है सही हो तो दोनों आमल की गुंजाईश मिलती है लेकिन अगर दो में से एक रिवायत जईफ हो तो फिर उसे दलील पकड़ना सही नहीं है अगर खफ़ अभी हासवत हो की रिवायत सही मानी जाए तब भी इससे बगएर आवास के आमीन थाबित नहीं होती है दो ये रिवायत सही नहीं है इसलिए के बड़े बड़े हुटफास कह रहे हैं कि ये रिवायत सही नहीं है इसलिए हम इतनी अच्छी रिवायत जिसमें आमीन उच्छी आवास से कहना है उसको छोड़कर और सहाबा बाद में भी आमीन उचे आवाद से कहते थे उसको छोड़कर हम बगेर आवाद वाली आमीन कहें कोई इसमें मतलब नहीं निकलता है जबके ज़ीफ हरी से है एक शुबा इसमें क्या है और एक शुबा जिकर किया जाता है और चीख है ये जईब बुखारी की लात है हम लो glasses बुखारी की लात है क्या रिवाद है आता रह्मतーピल्व और जो ताबे है वो कहते है कि आमीन दुआ है आमीन दुआ है तो तो कहते हैं द़ा को आइस्ता करना चाहिए मुझे आवाज में दौा नहीं करना चाहिए बलकि आवाज दौा में एक दम छुप छुपा के होना चाहिए कौन कहता है? अल्ला ताला फर्माता है कहा है? पुरान करीम में सुरह अल-अराब आयत नंबर 55 अल्ला ताला फर्माता है अपने रफ से दौा करो तदर्र गिर गिरा कर वा खुफियतन चुप चुप चुपा कर गिर गिरा के चुप चुपा के दौा करो एक दम खुफिया तोर पर दौा करो अपने रफ से दौा करो अल्ला ताला हदें पार करने वालों को पसंद नहीं करता है कहते हैं को इससे मालूम होता है कि दूआ में असल इखवा है और आमीन दूआ है इसलिए आमीन आहिस्ता कहना चीए एक लिए खूशा गोँ फिर के हालां कि रिवायते सामने मुझन है जो तूशे आमीन कहने की जाए उसकी एक मिसाल हम जो सलाम एक दूसरे को करते हैं वो कैसा करते हैं आमीन जैसा बोलते हैं इसा आइस्ता से सलाम क्या है असलाम अलाइकुम क्या मतलब इसका होता है तुम पर यह क्या बद्दुआ है यह द्दुआ है हम एक दूसरे को सलाम करते है और कैसा करते है एक दूम दिल के दिल में छुप छुपागे नहीं आमीन अगर आइस्ता कहना इस वज़ा से कि वो दूआ है तो दूआ इस्ता ही करना चाहिए तो सलाम भी क्या है सलाम दूआ है तो सलाम को भी कैसा करना चाहिए एकदम आमीन के जिसा दिल में इशारे इशारे में एकदम सिक्रेट सिक्रेट तो आमीन के बारे में खुद आल्ला के नभी स. अल्ला रिसमें फर्माते है अफ्शु सलामा बेनकू सलाम को आपस में आम करो यानि सलाम अगर्चा दौा है एक दूसरे के लिए लेकिन इसके बावजूद सलाम कैसा होना चाहिए इसमें इफशा होना चाहिए इखफा नहीं याद रखिये इसको यानि ये आम होना चाहिए छुपाना नहीं चाहिए इसको बोलेंगे लेकिन सलाम तो साबी थे जोर से ही बोलते ना तो हम कहें ठीक है यानि कुछ चीज़ ऐसी है जो दूआ है लेकिन जूर से बोली जाएंगी मिसाल के तो पर कुनूत है कुनूत नाजिरा होती है जब भी मसाहिल मुसल्मानों पर आते हैं तो इमान दूआ करता है पीछे मुक्तदी आमीन कहते हैं फजर में होती है जोर में या असर में कभी भी कर सकते हैं बाच और नमान में कुनूत हो सकती है लाग नभी ने सब्तर सहाबा जो गतल किये गए थे तो आपने एक महीना तब कुनूत की थी और आपके अलफाज सहाबा ने नकल किये हैं तो वो दूआ थी जोर से नहीं मांगे जोर से मांगे या इसी तरह से अल्ला के नभी स्वाल लारुस में के पास सहाबी आये कहा तुफएल इबन अमर अद्वसी का अल्ला के रसूल कबिल अद्वस ने सरकशी अख्तियार किये और मानने से इंकार कर दिया है आप उनके लिए बद्वा की लिए है आपने हाथ उठाए गिबले की तरफ रुक किया आपने कहा अल्लाहुना हदी द्वसन वाची विहिम ये क्या है? द्वा है सहाबा आवाज सुन रहे है मालुमाँ द्वा जोर से भी कर सकते है द्वा में आइस्ता और जोर का काईदा नहीं बलके जैसा इंसान चाहता है मौका जैसा सुबूत हदीस से हैं वो इसा आदमी करे अकिला द्वा मांगड़ा है तो रिया गारी न करे लेकिन जहां जोर से द्वा साबित है वहाँ जोर से ही करनी पड़ेगी अब बताएगे ये जो लोग बोलते है नमाज के अंदर आमीन द्वा है द्वा इस्ता करना चाहिए जैसे ही सलाम फेरते हैं साबित नहीं है उसको जोर से करते हैं और वही आमीन की दलीज जो नमाज में दी जा रही है सलाम फेरने के बाद पबलिक पीछे से क्या गरती है और आप आमीन मत बोलो देखो आपे एक साथ सब की आवज आती है और घंटों घंटों भी दुआयां होती है खुसुसी तोर पर भी दुआओं में लोग चिरकत करते है आमीन के लिए जाते है न तो आमीन पबलिक में आती है आवाज गुंचती है आमीन वहाँ भी तो नमाज में हमारी गुंचरी तो हम प्राब्लम दे रहे हैं और नमाज के बाद इनकी दुआओं में गुझरी तो नहीं गुझरी तो नहीं गुझरी आवाज आमीन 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 एट की नमाज में ये नमाज में जुमा में पांच टाम की नमाज में आमीन लोग नहीं बोलते हैं तो वो आमीन छुपाने की नहीं है तो जब वो कहन के साथ में इस तरह से इज्टिमाई दौा करना कोई सुबूत इसका नहीं है कोई सुबूत नहीं है आगे मैं आऊंगा उसके उपर तो अब शुछ सलाम आप बेनकुम से मालुम हुआ कि बाज दौा या कलिमात को जोर से भी कहना चाहिए बलके सलाम तो अच्छी गासी आवा से होना ची एक इसमे शुबा यह भी किया जाता है और हमारे मुनादिर साहब ने किया है वो कहते हैं कि देखो अब यह अईसा नुक्ता है जो अहल इल्म में से किसी ञीन भी बेन När किया है ये मालुमने का अल्हाम हुआ कश्छ हुआ क्या हुआ है वो कहते हैं देखो Mes Selenahear थ में फर्माते हैं इदा अमना अमाम फाम्मिनू जब इमाम आमीन कहे तुम भी आमीन कहो फइन्नहु मन वाफक तामीनु तामीन अल्माइकती गुफिर लहु मा तकद्दम मिन दंबिह। तो जिसकी भी आमीन फरिष्टों की आमीन के मुववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववव तो तुम को भी क्या करना चाहिए बगेर आवास की इतनी पावर बुखारी मुस्लिम हो भी खाली बुखारी या खाली मुस्लिम भी नहीं दोनों जमा हो गए और फरिश्टों की मुआफ़कत होना चाहिए बाज अवकाद ये इस तरह की जो जूटी दलीले हैं जो मन्तिकी तोर पर निकाली भी दलीले हैं बाज अवकाद दिखाई देती कि हाँ ना बिल्कुल सही है कि फरिश्टों की तो आवास आती नहीं दाएंबाई देखता आथ में आपने को तो नहीं आती आवास अवकाद कही गई है वो ये कि जब तक कि इमाम आमीन नहीं कहता है क्योंकि हदिस के अगले अलफाज बाद वाले के लिए बता रहे हैं जब इमाम आमीन कहे तो तुम आमीन कहो इसलिए जिसकी, हदीस में है कि जब इमाम आमीन कहता है, तो फरिश्टे आमीन कहते है, तो जिसकी आमीन फरिश्टों की मुआillions कर जाए, तो उसके पिछले ग Rickian Maaf ओनगे का मतलब यह है, कि फरिश्टे कभी भी इमाम से पहले आमीन नहीं कहते है, वो हमेशा इमाम के ताब होकर आमिन कहोगे, आगे पहल उससे नहीं करोगे, और उनके साथ तुम्हारी आमिन मुआफिकत कर जाएगी, तो फिर तुम्हारे गुनाव की मगफिरत होगी. यही माना अलमा ने जिकर किये है. लेकिं सवाल यह ऐसा आपता है कैसा कर सकते हैं? हमको तो यहीं रगराए कि यहां पर बगेर आवास के फरिष्टों की आमीन होती है इसलिए हमको भी बगेर आवास के कहना चाहिए बदाहिर हो सकता है किसी को ऐसा मैसस हो आईए देखते हैं अगर फरिष्टा जोर से भी चिला है तो आपने को सुनने आता कि मियादा है आईए रमदान के बारे में अल्ला की नबी स. अल्ला की हदीश है आप फर्माते हैं इदा कान अव्वल लेलती मिन शहर रमदान जब रमदान की पहली रात होती है रमदान का मेंना शुरूता है पहली रात सुफिदती श्यातीन वदमरदतु जिन श्यातीन और सरकस्ट जिनों को सुफिदत जनजीरे पहनाए जाती हैं कैद कर दिया जाता है वगलिकत अबवाब नार और जहन्नम के दरोफे बंद कर दिये जाते हैं लॉक कर दिये जाते है कोई एक दर्वादा भी जहन्नम का खुला नहीं छोड़ा जाता है और जन्नत के दर्वादे खोल दिये जाते है उसमें से कोई एक दर्वादा भी बंद नहीं रहने दिया जाता है एक निदा लगाने वाला निदा लगाता है एक पुकारने वाला पुकारता है या बागि आफ़ का इरादा करने वाले आगे बढ़ या बागि श्र अक्सिर और आफ श्र का इरादा रखने वाले रुक जा लिल्लाह उटगा उमिन अन्नार वजालिक कुल लीला अल्ला हर रात में कुछ बंदे होते हैं जिनको जहन्नम से आदादी अता फर्माता है यह हर रात होता है क्या होता है क्या एलान होता है ऐ खेर का एरादा करने वाले आगे बाड शर का एरादा रखने वाले रुक जा कभी सुने आप बच्पन से रोजे रखते कभी तो सुने आप यह एलान कौन करता है एलान एलान कैसा करते चुटके करते जोर से एलान होता है लेकिन कभी आप निदा किसको कहते है निदा अजान को भी निदा कहते है इदा समिछ तुम निदा तुकूल। मिथल मा यकूल मुद्दिल जब तुम निदा सुनो तो जैसे मौजिन कहता है कहो तो अजायन को क्या कहते है निदा तो यहां पर भी क्या हो रही है अजायन कीसा चिला रहा फरिश्टा है क्या बोड़ा है ए खैर का इरादा रखने वाले आगे बढ़ शर का इरादा रखने वाले रुख जा सुनते हैं हम लोग नहीं तो यहां परिश्टा चिलाए भी तो हम नहीं सुन सकते है तो बहुत मुम्किन है वो भी जोर से बोलते है लगिन सुनने हम तो थोड़े आएगा यानि उनका सुनने हमको ना आना इस बात की दलील नहीं है कि वो चुपके से आमीन कहते है वो जोर से भी आमीन कहते है तो हम सुनेंगे नहीं इसलिए कि रमदान में जो एलान होता है वो भी हमको सुने नहीं आता है और एक मिसाल ले लीजिए एक मुसल्मान जब दूसरे मुसल्मान के लिए दौा करता है तो उसके सर के पास एक फरिष्टा होता है जैसे जैसे वो अपने भाई के लिए मांगता है वो फरिष्टा कहता ए ला इसको भी अता करे इसके लिए इसी तरह आता करे यह नहीं कि जो उसको दे रहा है इसको भी दे वो बीवी मांगे उसके एला इसका निकाह कर दे तो इसको भी निकाह कर दे एला ऐसा नहीं एला जब उसको दे रहा है इसको भी दे इसको भी अता कर रहा है और आथ में डरेगा दूसरों को कुछ मांगने के लिए जो उसको मांग रहा है ए लाह इसको भी इसको भी इसको भी इसको भी इसको भी अता फर्मा तो कभी सुना है किसी ने किसी के पीशे से फरिश्टा कह रहा हो कि आ लाह इसको भी दे दे कभी सुने नहीं आता है रोजाना सुबा होती है दो फरिश्टे एरान करते है एक फरिष्टा कहता है ए अला जो खर्च करे उसके माल में बरकत दे दूसरा कहता है अला जो माल को रोक के रखे उसके माल को बर्बाद कर कभी सुना है इसको? नहीं सुना है इसको फरिष्टा जो भी निदा लगाता है हमको सुनने नहीं आता है कितना भी चला है क्योंकि ALLAH अने हमारे कानों से उन चीजों को छुपागे रखा है तो वो चला के भी कहें तो हमको सुने नहीं आने DINGाला है कबर के मूर्दा चलाता है सुने नहीं आता है कान लगा के सुने गा मर रखुक स्ने आता है उसको आया, तो इसका क्या होनाका? यह जायगा मरुक, रबैल्ल्ह गया नहीं आता है अल्लह तॉला ने हमारे कानों से उन चीज़़ों को छुपा रखका है फरिश्टों के आऊओज हम नहीं सुनते है तो इसे के फरिश्टों के आऊओज सुनने नहीं आती है इसका ये मतलब नहीं है कि फरिष्टे आइस्ता इस्ता बोलते है फरिष्टे जोर सर भी बोले तो हमको सुने आएगा नहीं तो इसे ये थाबित करना कि हमको फरिष्टों की आवाज सुने नहीं आती इसका मतलब है कि फरिष्टे आइस्ता बोलते है इस्तिदलाल से ये? नहीं है हमेरे गयावी साब का इस्तिदलाल है तो ये जो हदीश मैंने जिकर की रमदान की ये तिरमिदी इबन माजा इबन हिबान हाकिम और बैहकी की रिवायत जे तो इन रिवायात से ये थाबित नहीं होता है कि आमین आहिस्ता कहना चाहिए हमारे लिए लगनी अल्लीछन बतौर एमाम आप आमीन जोर से कहते थे और साभा बतौर एमृत्बि आमीन जो कहते थे जोर से कहते थे यहां तक के मस्old में ढूझ पैदा हो जाती थे तो ये हमारे लिए ज्यादा अच्छा है बजाए इसके कि लिए बारी बारी गोरो फिकर करके आईसे इस्तिदलार करें जिनकी गुंजाईश ही नहीं निकलती है